गिर्जिया देवी यानि की गर्जिया देवी मंदिर कई नामों से जाना जाता है जैसे इसे गिर्जिया देवी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है ये मंदिर माता पारवती के प्रमुक मंदिरों में से एक है उत्राखंड से लगबग 15 किलोमेटर की दूरी परिस्तिद है माता का ये अद्भुद मंदिर मंदिर छोटी पाहाडी के उपर बना हुआ है यहां का खुबसूरत वातावरन खुबसूरती का एसास कराता है देवी के परशिद मंदिरों में से गिर्जा देवी यानि की गर्जा देवी माता का एक एहम इस्थान है गरिराज हमाले की पुत्री होने के कारण इन्हें इसी नाम से पुकारा जाता है इस मंदिर में माभगवती देवी वैश्णवी के रूप में इस्थित हैं यह मंदिर कोसी नदी की किनारे पर बना हुआ है धिकुली गर्जिया चेत्र का लगबग 3,000 वर्षों का एक अपना इतिहास रहा है प्रख्यात कस्तूरी राजवंस, चंद्र राजवंस और गोर्खावंश और अंग्रेश शाशकों ने यहां की पवित्र भूमी का सुख भोगा है 1940 से पहले इस मंदिर की इस्थिति आज की जैसे नहीं थी कालंतर में इस देवी को उप्टा देवी के नाम से भी जाना जाता था ततकाल इन लोगों की धार्णा थी कि वर्तमान में गर्जिया मंदिर जिस तीले परिस्तित है वा कोसी नदी की बार में किसी उपर शेत्र से बहकर आया था अब आपको इसके महत्तों के बार में बताते हैं मात्रा के आगे उसका निवारन होता है धर्जिया देवी मंदिर में मागरिजा देवी सतोगुनी रूप में विद्मान हैं जो भक्त की सच्छी श्रधा से प्रसंद हो जाती है यहाँ पर जटा, नारियन, लाल वस्त्र, सिंदूर, धूप और दीप आधी को चड़ाया जाता है और मागी वंदना की जाती है मनो कामना पूरी होने पर श्रधालों यहाँ पर गंटी का छत्रा आधी चड़ाते हैं वर्तमान में इस मंदिर में गिर्जा माता की साड़े चार फिट उची लंबी मूर्ति स्थापित है इसके साथ ही माता सरसुती, गनेश तथा बटुप भैरव की भी संगमर्मर्की मूर्तियां यहाँ पर स्थापित है कार्तिक पूर्णी मा को और गंगा के स्नान के पावन पर पर गिर्जा देवी के दर्शन के लिए लाखो भक्त आते हैं इसके अलावा गंगा दशेरा, नवदुर्गा, शिवरात्री और उत्रायनी बसंद पंचमी में भी काफी संग्या में शर्धानों मा के दर्शन के लिए आते हैं आप भी शर्धा से इस मंदिल में जाएं और मा देवी के दर्शन जरूर करें अगर आपको हमारी जानकरी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को इस वीडियो को जरूर शेयर करें धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत झाल